वो है पत्रलेखन के बारे में पत्रलेखन जो है उसके अंदर आपको cash marks में जाता है पूरे के पूरे के पूरे कभी ये चार mark का होता है तो कभी ये पांच mark का होता है boards में and school में जो भी checker होता है उन सबको एक specify जगा पर बता दिया जाता है कि ये अगर address लिख रहे है तो इसके इतने marks है फिर संबोधन कर रहे है तो इसके इतने marks है main जो आएगा जिसमें आपको part लिखना है letter का उसके इतने marks है और ending यहापर कर रहे है उसका अलग से marks है तो क्यों ना हम ऐसा करें कि जो main part है अगर हमें लिखना ना आए पर अगर उसका उपर वाला part, नीचे वाला part, starting paragraph, ending paragraph अगर उसके अंदर हम without spelling सब कुछ घर से learn कर के जा है तो हमारे हाथ में पांच में से तीन तो घर से ही लेके जाना बन जाएगा और बाकी बज़ता है वो दो मात उसके अंदर खास focus करें कि अगर हमें उसके अंदर spelling mistakes ही नहीं हो तो हमें four and the half या full marks मिलने के पूरे chances हो सकते हैं तो आज हम यहाँ पर यही देखते हैं कि फत्र में सबसे पहले हम ठीक तरह से address लिखना सिखेंगे पहले जितने भी पत्र आते थे आज भी जो पत्र है थोड़ा बहुत format में changes हुआ है पर पत्र में हमेशा जो लिखने वाला व्यक्ती है यानि कि मैं मैं हंदर जोश है अगर मैं पत्र लिख रहा हूं तो मेरा हमेशा address रा 1001 राम नगर फिर कॉमा शाम नगर नीपास है कॉमा भटार रोर कॉमा सूरत 395 001 25 में 2015 अब यह हमारा address यानि कि हमारा एक माक हो गया देखो अगर मैं चाहता है तो मैं आपको society apartment complex ऐसा wording देता पर आपका society address और complex लिखने बैठोगे तो वहाँ पर तो आपकी spelling mistakes हो जाएगी राम नगर की जगह आशिरवात एंकलिव ऐसा लिखने बैठोगे spelling mistakes हो जाएगी बटार रोड वो इजी पढ़ेगा बटार उधना मगदला रोड आप ऐसा लिखने बैठोगे दित्कत आएगी गोड दोड रोड में गह की जगह गह हो गया तो प्रॉब्लम आएगा एं सूरत इसलिए क्योंकि छोटा सा वर्ड है 395001 एं खाज ही याद रखना है कि जो पिन कोड होता है वो जादा तर 6 डिजिट का होता है एं बुजात के सारे पिन कोड नंबर 3 डिजिट से हैं अलग जो फर्ड नंबर से स्टार्ट होता है लाइक 395001 एं जो हम डेक डालेंगे डेक अंदर आप 0103 एं टू थाउजन पंद्रा सोला सट्रा आप ऐसा डाल सकते हो पर अधो हो सके तो यह फोर्मेट को आप गेरेंटेर यूज करें यूज करें दिजिट में 2015 इस तरह से लिखा जिसमें आपको क्या-क्या ध्यान रखना है नंबर्स हमेशा इंग्लिश में लिखे लाइक 101395001 यह सारे वाड़ है तारिक में भी हो सके तो इंग्लिश नंबर का ही प्रयोग करें पैंसिल के पहले एक सीधी से लाइन खीच ले ताकि यह जो आपका जो लिखने का ढंग ह तो इक दम सही लगे अगर आपने राम नगर मी पास से वो आपने नीचे ले लिया तो थोड़ा खलाब लगता है तो उसी सावस से पेस बनाए रखे पैंसिल के एक सीधी लाइन खीचे और एड्रेस से ही ढंग से लिखे अंत में तारिक में लिखे है कि कहां पर कॉमा का इ आगे बढ़ाना है तो यह हमारा एक माख हमने कैश पेमेंट कर लिया अब आगे हम क्या लिखेंगे आगे हम लिखेंगे सामने वाले के बारे में जानकारी अगर जैसे हमारे बड़े हैं लाइक गुरू जी है मामा जी है चाचा जी है हमारे पिता जी है तो हमारे बड़े ह वह बड़े होते हैं तो उसको हमें रिस्पेक के साथ लिखना पड़ेगा लाइक पुझ्य, आदरणी, मुरभ्भी, माननी तो यहां पर जो में वर्ड दिये ना उसको ध्यान से आप देख लो पुझ्य में पुबड़ा आता है, आदरणी में यह बड़ी आती है, माननी अमें तो यह वर्ड आपको बस अच्छे तरह से लर्न करना है पुझ्य तो आपने लिखा, पुझ्य दादाजे, पर पुझ्य में पूछोटा कर देख आपकी स्पलिंग मिस्टेक्स होगी, हम वापर सरकल करेंगे और आपका हाफ मा काट लेंगे वनफोस मा काट लेंगे, सो बेटर है यह छोटी छोटी गलतिया नहीं होने चाहिए तो ची राजू, ची मन्थन, वालो बाई संजय, वाली बैन मीना और उसके बाद कॉमा उस तरह से ची जो है, ची का होता है तो चीरन जीवी, तो लंबा समेतन जीए, इस शोट फॉर्म इस ची, ची छोटा रखना चाहिए एंड डॉट, फुल स्टॉप, जैसे हम मिस्टर में एमार लिखते हैं, उसी तरह से हम इसके अंदर चीरन जीवी, डॉट, राजू के बाद कॉमा, बहन है, तो लीना है, हीना है, ऐसा नाम लिखो, जो इजी आपको यूज हो जाए अब उसके बाद उसका अभिवादन करना पड़ेगा, ऐसे शब्दु का प्रियोग करें, जो खास कर ये संबुर्धन का इसमाल करें, अगर आपसे बड़े हैं, तो उसको लिखो साधर पढ़ाओ, सप्रेम नमस्कार, साधर नमस्ते, अगर आपके हम उम्र के हैं, तो अभ इस तरह से का प्रियोग करेंगे, अब इसके बाद जो आता है, वो आता है हमारा फॉर्स प्रेगराब, में क्या लिखना होता है, इसके बाद फॉर्स प्रेगराब में नॉर्मली, हम जब लेटर लिखने बैठते हैं, कैसे हो, तु अच्छा होगा, खाना थाया क्या, मैंन पत्र लिखा, लाइक एक फोर्मालिटी पड़े वियवस्थित तरीके से होनी बहुत जरूरी है, कल ही तुमारा पत्र मिला, वाचिने आनंद थेओ, तारी कालेज, कॉलेज मां तने चित्रस पर्दा मां दीती नंबर प्राप्त थेओ छे, ते जाने ने खुब अज़ खुश पत्र मां पी रही हो छे, तो यह हमारा फर्स परेग्राप बन जाता है, लाइक ऐसा है आप वो इसा भी लिख सकते हो, कि बेर दीवस पहला तरो पत्र मोली हो, आनंद थे हो, तारी शानमा तरो प्रत्रम नंबर आवी हो, भगवान तने आवीरते प्रदती आपता रहे, तो जिवन ना सफरताना शिक्रों सर करता रहे है, तो हमारी पासे रुक्षार उपर नहीं जाणतारी मांगी है आप यह ते हम आप पे रहे हो जो, तो दर इस फर्स परेग्राप और यहाँ पर हमने अपने दो मांक्स 100% कवर कर लिए हैं, नाव इसके बाद जो आता है, वो है म इन परेग्राप की हैंने की मुख्य परेग्राप की बारी, इसमें आपको सोच समझ कर कम से कम शब्दों में कम भूल हो इस तरह से लिखना है, भूल कम होने चाहिए, सबसे पहले तो टॉपिक का विशे समनना जरूरी है, कभी-कभी टॉपिक कुछ और होता है और लिख द पर टॉपिक को आप ध्यान देते हो, कितना न्याय देते हो, यह जरूरी है, टॉपिक को छोड़कर और बातों को लिखना अच्छा नहीं है, कम से कम परेग्राप में आपको 10 या 12 वाक्यों से योग की अन्याय उस टॉपिक को देना चाहिए, परेग्राप लिखने के आपको ठीक तरह से उसके अंदर spelling mistake देख लेना चाहिए और ऐसे ही word का इसमाल करें, ऐसे शब्दों का इसमाल करें, जो शब्दों का आपका भरोसा हो, ऐसा एक भी शब्दों का इसके अंदर entry ना दे letter में, जिस spelling पे आपको भरोसा ना हो, और फिर अंत में आपको नीचे दि के गए सही तरह से मान सम्मान ये तरीके से ending paragraph करना है, अब जो ending paragraph करेंगे उसके अंदर तारा दादा दादी ने मारा प्रणाम के जे, तारा माता पिता ने मारी याद आप जे, अब दादा दादी, माता पिता, काका काकी, नाना नानी, मासा मासी, ये सारे spelling भी सही होने चाह अब spelling ये लन कर लो कि नमशकार कहा लिखना है नमशकार नहीं आ तो तो प्रणाम ले लो वर वो लन नहीं हो तो आपको याद ले लो पर अगर आपसे छोटे हैं तो नाना भाई या बहन होई तो उसको राजू, राम, लीला, इना, सीता ये प्रेम, ने, प्या, जो देन आप दिये सकते हो प्रेंडिंग बरेगरा पर ये खास याद रखे कि आप पिता जी को लिखरे हो फिर आप वापिस से उसके अंड मे लिखोगे तो आप माता पिता नहीं याद आप जे तो शायद ये गलत हो जाएग ये चीज़ को पियाद रखे अंड में नीचे तीन लाइन आती है लिखितन आपनो अगना के पुत्र अब कर अगर नाम दिया है राजेश महेश को लिखरा है और महेश राजेश को लिखरा है तो अच्छे तरह से उन लोगों का ही नाम वहाँ पर बता है जो इसके अंदर कार्या कर रहा है ठीक है तो ये था पत्र लेखन आशा करता हूँ आपको बहुर अची तरह से सुन में आया होगा नहीं सुन में आया होगा तो आप जरूर कमेंट्स दिजेगा इस चैनल को सब्स्वाइब करेगा इस मातव लेंग्वेग लासे और मैं मैं अंदर जोशी हूँ थैंक यू वेरी मच